Hey everybody, this is Anamika and you are watching Pathshala Rishikesh. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मार्च 2022 के जो महत्वपूर्ण Current Affairs हैं, यानी कि मार्च 2022 में जितने भी महत्वपूर्ण इवेंट्स हुए हैं वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपको पता होगा कि हमारे मंथली जो Current Affairs है उसकी सीरीज आती है, जनवरी की हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, फेब्रवरी की भी कर चुके हैं, आज की वीडियो में मार्च के करेंगे। 11 तारीख से आपका cgl का एग्जाम है, तो बहुत ही कम दिन आपके लिए बचे हुए हैं। Current Affairs आपके लिए पता है कि कितने महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं, तो आप जरूर ये वीडियोस देख के जाइएगा जब भी आपका एग्जाम हो उससे कुछ दिन पहले। और कोशिश मेरी ये भी रहेगी कि आपका cgl का जो एग्जाम होता है उससे पहले हम पूरे छः महीने का जो Current Affairs का निचोड़ है वो भी हम आपके लिए जल्दी लेके आएंगे, ताकि आपके लिए वो भी हेल्प करेगा और आपके लिए सब कुछ हेल्पफुल यहाँ से होने वाला है। ठीक है, तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है कि अभी हाल ही में पहली वुमेन चेयरपर्सन अपॉइंट करी गई है सेबी की। ठीक है, सेबी की सबसे पहले आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, तो security and exchange board of India इसकी फुल फॉर्म होती है। ठीक है, तो इसकी कौन है, माधुरी पुरी बक इनका नाम है, जिनको अभी हाल ही में पहला चेयरपर्सन, पहला वुमेन चेयरपर्सन यहाँ का बनाया गया है। सेबी की बात करें तो 1992 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि अभी हाल ही में मैक्सिकन ओपन 2022 जो हुआ है उसका टाइटल किसने जीता है? तो टेनिस टूर्नामेंट ये होता है, हर साल बहुत सारे टेनिस टूर्नामेंट होते हैं, तो इस बार का मैक्सिकन ओपन जो जीता है वो जीता है राफेल नडाल ने। ठीक है, राफेल नडाल को the king of clay court भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि इन्होंने क्ले कोर्ट पे बहुत सारे टूर्नामेंट इन्होंने जीत रखे हैं, इसलिए इनको the king of clay court यानी कि किंग क्ले कोर्ट का राजा भी बोला जाता है। राफेल नडाल की बात करें तो स्पेन के ये प्लेयर हो जाएंगे। तो इनके आपको कंट्री याद रखनी है और इनसे रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं, जो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको पता होगा कि एक साल में चार ग्रैंड स्लैम खेले जाते हैं। तो पहला आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, दूसरा फ्रेंच ओपन होता है, तीसरा विंबलडन और चौथा आपका यूएस ओपन। तो जो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है वो हर साल जनवरी में खेला जाता है, तो इसका मतलब है इस बार हो चुका होगा, तो वो जीता है आपका राफेल नडाल ने। ठीक है, तो इसीलिए मैं बोल रही थी राफेल नडाल को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इन्होंने इस बार का ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है और ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने के बाद इनके पास कितने टोटल 21 टाइटल हो चुके हैं और 21 यानी कि सबसे ज़्यादा मैक्सिकन आपका ग्रैंड स्लैम जीतने वाले राफेल नडाल बन चुके हैं मेन सिंगल्स में। ठीक है, मेन सिंगल्स में आपको याद रखना है कि राफेल नडाल सबसे ज़्यादा टेनिस टूर्नामेंट या ग्रैंड स्लैम जीतने वाले प्लेयर बन चुके हैं। इनकी आपको कंट्री जरूर याद रखनी है। अगला आपको क्वेश्चन पूछा है कि भारत पे के अभी हाल ही में एमडी थे जो उन्होंने अपनी पोस्ट से रिजाइन करा है, तो इनका नाम हो जाएगा अश्नीर ग्रोवर। अश्नीर ग्रोवर से I hope आप सब लोग परिचित होंगे। तो इन्होंने अभी एमडी जो भारत पे के जो एमडी ये थे उनकी पोस्ट से इन्होंने रिजाइन कर दिया है। ठीक है, 2018 में इन्होंने इसकी फॉर्मेशन करी थी, यानी कि इसके फाउंडर भी अश्नीर ग्रोवर ही थे, तो इन्होंने इस पद से रिजाइन कर दिया है। अगला आपको पूछा है कि नए एमडी और सीईओ नियुक्त करे गए एलआईसी म्यूचुअल फंड के, तो इनका आपको नाम बताना है, तो टीएस रामकृष्णन इनका नाम हो जाएगा। ठीक है, एलआईसी यानी कि life insurance corporation of India जो होती है, तो उसके आपको सीईओ और एमडी पूछ रहा था। चेयरपर्सन की बात करें तो एम आर कुमार इसके चेयरपर्सन हो जाएंगे। हेडक्वार्टर्स आपको एलआईसी के मुंबई में मिलेंगे और 1956 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि जो fifty eighth senior national championship chess championship जो खेली जानी है तो वो कहाँ पे होगी? ये होगी आपकी कानपुर में, ठीक है। 2022 की हम ये बात करें तो कानपुर में ये खेली जाएगी और कौन से नंबर की है तो फिफ्टी एट्थ ये नंबर की है, तो ये आपको यहाँ से याद रखना है, ठीक है। चेस से रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स देख लेते हैं। तो चेस का जो आपका बोर्ड होता है उसमें आपको नंबर ऑफ स्क्वायर्स पूछता है, स्क्वायर पूछता है, ठीक है, यानी कि कितने नंबर ऑफ स्क्वायर इसमें है, तो 64 इसका आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है तो आपको याद रखना चाहिए। अगला आपको पूछा है कि जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे हर साल कौन से तारीख को मनाया जाता है, तो 1 मार्च को जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे यानी कि शून्य भेदभाव दिवस जिसको बोला जाता है, तो 1 मार्च को ये मनाया जाता है, ठीक है। डेज एंड थीम वाली वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं, उसमें जितने भी महत्वपूर्ण डेज और उनकी थीम थी वो हमने कवर करी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि द मिलेनियम योगी नाम की अभी एक बुक आई है जो कि योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के जो सीएम है उन पर लिखी गई है, तो इसके आपको राइटर बताने हैं, तो दीपम चटर्जी इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। इन्हीं पे एक और बुक आई है the monk who transform Uttar Pradesh, वो हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये भी लिखी है किसने, शांतनु गुप्ता ने, ठीक है। ये मौ-, ये वाली जो बुक है वो महत्वपूर्ण है आपके लिए, शांतनु गुप्ता इसके राइटर हो जाएंगे। अगला आपको पूछा है कि आईपीएल 2022 के जो हैं वो ऑफिशियल पार्टनर कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा रुपए, ठीक है। तो रुपए इसका ऑफिशियल पार्टनर हो जाएंगे। अब हम यहाँ से आईपीएल से जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं, जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आईपीएल यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग जिसकी फुल फॉर्म होती है, तो इस बार जो 2022 का होना है इसके आपको स्पॉन्सर पूछेगा, तो टाटा इसके स्पॉन्सर हो जाएंगे, ठीक है। इससे पहले, इससे पहले जो वीवो आईपीएल के नाम से जाना जाता था, अब वो टाटा आईपीएल के नाम से जाना जाएगा, 2022 के हम बात कर रहे हैं, ठीक है। इसने वीवो आईपीएल को रिप्लेस करा है, तो ये आपको यहाँ से याद रखना है। आईपीएल की बात करें तो 2007 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ठीक है। और पहला जो टूर्नामेंट खेला गया था वो 2008 में खेला गया था। कौन उसमें जीता था? राजस्थान रॉयल्स उसमें जीता था, ठीक है। और जो 2022 का आईपीएल हो रहा है उसमें दो नई टीमें ऐड हुई हैं, तो उन दो नई टीमों के आपको नाम पता होने चाहिए। तो गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स दो नई टीमें ऐड हुई हैं। गुजरात टाइटंस के आपको कैप्टन पूछेगा तो हार्दिक पांड्या इसके कैप्टन हो जाएंगे, और लखनऊ सुपर जायंट्स के आपको कैप्टन पूछेगा तो के एल राहुल इसके कैप्टन हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स है आईपीएल से रिलेटेड वो आपको याद रखने हैं। अगला आपको पूछा है कि इस बारी यानी कि twenty third female grand master कौन बनी है भारत की, तो इनका नाम हो जाएगा प्रियंका नुटकी, ठीक है। कहाँ से ये हैं? आंध्र प्रदेश से ये बिलोंग करती हैं, 19 साल की ये हैं और भारत की 23वीं महिला ग्रैंड मास्टर इनको बनाई है। ग्रैंड मास्टर कौन होते हैं? जो भी चेस के प्लेयर होते हैं या जो भी चेस का टाइटल जीतते हैं उनको ग्रैंड मास्टर बोला जाता है। यहीं पे हम पहली फीमेल की बात करें तो एस विजय लक्ष्मी पहली फीमेल थी जो भारत की ग्रैंड मास्टर बनी थी। और मैन की बात करें यानी कि मेल की बात करें तो विश्वनाथ आनंद पहले हमारे ग्रैंड मास्टर थे भारत के, ये पहले भी थे और मेल में भी ये पहले ग्रैंड मास्टर भारत के थे, ठीक है।
यहीं से आपको सेवेंटी थर्ड जो मेल ग्रैंड मास्टर है वो भी आपको याद रखना है। तो भारत सुब्रमण्यम उनका नाम हो जाएगा, जो कि 2022 के यानी कि सेवेंटी थर्ड हमारे ग्रैंड मास्टर बने हैं। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो आपको यहाँ से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि अभी हाल ही में number one male tennis player कौन बने हैं, तो इनका नाम हो जाएगा डैनियल मेदवेदेव। कहाँ के हैं? ये हैं रशिया के प्लेयर, ठीक है। तो इनको अभी हाल ही में दो मार्च 2022 में number one tennis player declare किया गया है, तो ये आपको यहाँ से याद रखना है। इनसे रिलेटेड और आप क्या याद रख सकते हैं, तो अभी हमने ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में बात करी थी कि ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है, तो राफेल नडाल ने ये जीता है। किसको इन्होंने हराया था, तो डैनियल मेदवेदेव को ही इन्होंने हराया था, जो कि रशिया के प्लेयर हैं। और राफेल नडाल कहाँ के हो जाएंगे, स्पेन के वो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये फैक्ट्स आपको याद है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2022 की थीम क्या रही है, तो recovering key species for ecosystem restoration इस बार की थीम हो जाएगी। मनाते कम है तो हर साल 3 मार्च को हम ये डे मनाते हैं, यानी कि जो भी हमारी वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़ होती हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए डे मनाया जाता है। तो 3 मार्च के लिए मनाया जाता है और इसकी आपको थीम याद रखनी है जो कि हो जाएगी कि recovering key species for ecosystem restoration, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो न्यू दिल्ली में इसको सेटअप करा जा रहा है। तो क्या होता है ई वेस्ट इको पार्क, जो भी आपके इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होते हैं, यानी कि आप मोबाइल यूज़ करते हैं उसके बाद वो वेस्ट हो जाता है, या आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो आप यूज़ करते हैं उसके बाद वो वेस्ट में चले जाता है, तो उसका जो रिसाइकल होगा वो किस तरीके से होगा, तो इसी इको पार्क का यही काम होगा। तो न्यू दिल्ली में भारत का पहला ये बनाया जा रहा है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है उंगलिल ओरुवन जो अभी हाल ही में ऑटोबायोग्राफी रिलीज करी गई है, तो किसकी ऑटोबायोग्राफी है, तो ये हो जाएगी एम के स्टालिन की, ठीक है। एम के स्टालिन कौन है, तो तमिलनाडु के ये सीएम है, तो इन्हीं की ऑटोबायोग्राफी अभी आई है जिसका नाम है उंगलिल ओरुवन, ठीक है। आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि कौन से स्टेट के सीएम की ऑटोबायोग्राफी है, तो आपको याद रखना है तमिलनाडु के सीएम की हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि शेन वॉर्न अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है, तो कौन सी कंट्री से ये बिलोंग करते हैं, तो ये हो जाएंगे ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। और क्रिकेट ये खेलते थे, क्रिकेटर ये थे मतलब ऑस्ट्रेलिया से, हार्ट अटैक की वजह से इनका निधन अभी हाल ही में हुआ है। इनसे रिलेटेड आप एक और फैक्ट याद रख सकते हैं जो मैंने आपको बताया था कि 2008 में पहला आईपीएल खेला गया था, ठीक है। तो कौन उसको जीता था, राजस्थान रॉयल्स के द्वारा उसको जीता गया था। तो उस टाइम पे शेन वॉर्न इसके कैप्टन थे, किसके, राजस्थान रॉयल्स के। तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि ट्वेल्थ जो ICC women's cricket world cup हो रहा है तो वो कहाँ पे हो रहा है, तो न्यूजीलैंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको इसका एडिशन याद रखना है कि ट्वेल्थ इसका एडिशन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वुमेन्स डे 2022 की आपको थीम पूछ रहा है, तो कब हम मनाते हैं, सबसे पहले तो आप ये याद रख लेंगे। तो 8 मार्च को हर साल इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया जाता है। तो इस बार की थीम क्या रही है, gender equality today for a sustainable tomorrow, ठीक है। और इसी में हर साल आ, कोई पर्टिकुलर कवर को उसकी थीम रखा जाता है, मतलब कोई भी स्पेसिफिक कलर होता है उसको उस साल की थीम में रखा जाता है। तो ग्रीन एंड पर्पल 2022 की थीम में रखा गया है, तो आपको कलर भी पूछा जा सकता है और थीम भी पूछा जा सकता है। और ये मैंने आपको बता दिया कि 8 मार्च को मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि पीएम मोदी ने अभी हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज जी की स्टैचू का अनावरण करा है, तो कौन सी सिटी में ही हो जाएगा? तो पुणे में इन्होंने इनकी लार्जेस्ट स्टैचू जो है उसका अनावरण अनावरण अभी हाल ही में किया गया है। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि एफएटीएफ के अभी हाल ही में नए प्रेसिडेंट कौन बनाए गए हैं, तो टी राजा कुमार इनका नाम हो जाएगा। ठीक है, एफएटीएफ की सबसे पहले आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स इसकी फुल फॉर्म होती है। तो टी राजा कुमार को इसका चेयरपर्सन बनाया गया है, यानी कि प्रेसिडेंट बनाया गया है। अगर इसकी बात करें एफएटीएफ की, तो कहाँ इसकी आ, मतलब कहाँ इसके हेडक्वार्टर्स हैं, तो पेरिस फ्रांस में इसके हेडक्वार्टर्स हो जाएंगे। और फॉर्मेशन ग्रुप ऑफ सेवन जो कंट्रीज हैं, यानी कि जी सेवन हम जिनको बोलते हैं, तो इनके द्वारा इसकी फॉर्मेशन करी गई थी। कब? 1989 में। ठीक है, तो आपको इसके हेडक्वार्टर सबसे पहले याद रखने हैं, पेरिस फ्रांस में आपको एफएटीएफ के हेडक्वार्टर्स मिलेंगे। अगला आपको पूछा है कि largest statue of Lord Buddha कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो ये बनाया जा रहा है बोध गया में। ठीक है, ऊंचाई आपको पूछेगा यानी कि इसकी हाइट पूछेगा तो 100 फीट इसकी हाइट हो जाएगी। ठीक है, लॉर्ड बुद्धा यानी कि जो गौतम बुद्ध हैं उनकी ये स्टैचू बनाई जा रही है। कौन है गौतम बुद्ध? आप सब लोगों को पता है, जो बौद्ध धर्म है उसके ये संस्थापक थे। इनका जन्म आपको पूछता है तो लुम्बिनी जो कि नेपाल में प्रेजेंट है वहां पे इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि फिडे की जो चेस ओलंपियाड चैंपियनशिप होनी है 2022 की, ये कहाँ पे होनी है? तो ये होगी चेन्नई में, क्योंकि इंटरनेशनल गेम है तो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाएगा, भारत में खेला जा रहा है। ठीक है, तो चेन्नई में खेला जाएगा। और फिडे की बात करें तो 1924 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। फिडे चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी होती है, इसके आपको हेडक्वार्टर पूछेगा तो लुज़र्न स्विट्जरलैंड में इसके हेडक्वार्टर्स हो जाएंगे। बाकी चेस से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स है हमने वो डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। अगला आपको पूछा है कि मिस वर्ल्ड 2021 का टाइटल किसने जीता है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा कैरोलिना बिलाव्स्का। ठीक है, पोलैंड की ये हैं, तो इन्हें इन्हें अभी हाल ही में मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब इन्होंने जीता है। इसी में आपको मिस यूनिवर्स भी पूछ सकता है, तो मिस यूनिवर्स किसने जीता है? ये जीता है हरनाज कौर संधू ने, जो कि कहाँ से हमारे भारत यानी कि चंडीगढ़ से बिलोंग करती हैं, तो इन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब इस बारी जीता है। अगला आपको पूछा है कि thirty first G D Birla award किसको दिया गया है, तो ये दिया गया है नारायण प्रधान को। ठीक है, साइंटिस्ट ये हैं तो इनको अभी हाल ही में thirty first G D Birla award से सम्मानित करा गया। क्या इसमें दिया जाता है? तो 1.5 लाख की इसमें राशि दी जाती है जो कि कैश प्राइस में होता है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है, नारायण प्रधान ने इस बार ये अवार्ड जीता है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि Asian bank of the year का अवार्ड किसको दिया गया? 2021 का आपको पूछा है। ठीक है, 2022 में डिक्लेयर होता है पूरा 2021 का, तो ये दिया गया एक्सिस बैंक को। ठीक है, एक्सिस बैंक की बात करें तो अमिताभ चौधरी इसके सीईओ हो जाएंगे। हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे मुंबई में और 1993 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। ठीक है, तो ये फैक्ट्स आपको एक्सिस बैंक से याद रखने हैं। अगला और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको पूछा है कि भारत की रैंक क्या रही है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 में, तो 136 इसका आंसर हो जाएगा। आउट ऑफ 146 कंट्रीज में से हमें 136 रैंक मिली है, तो बहुत ज़्यादा खुशहाल कंट्री यानी कि हमारी नहीं है।
तो यहाँ से कुछ और डिस्कस कर लेते हैं। पहले तो आपको पूछेगा कि नंबर वन कंट्री कौन सी रही है, तो फिनलैंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नंबर वन यानी कि फिनलैंड के पास सबसे ज़्यादा खुशी है, फिनलैंड सबसे खुशहाल कंट्री है। तो हर बार की तरह इसने इस बारी भी टॉप करा है। और लास्ट में कौन सी कंट्री रही है, तो अफगानिस्तान लास्ट में रही है, ठीक है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट हर साल कब जारी की जाती है, तो 22 मार्च को ये हर साल जारी की जाती है। क्यों 22 मार्च को ही की जाती है, तो इस दिन आपको पता होगा हम वर्ल्ड हैप्पीनेस डे अपना मनाते हैं, तो उसी के उपलक्ष्य में ये रिपोर्ट जारी की जाती है और इसके आधार पर बताया जाता है कि कौन सी कंट्री कितनी खुशहाल है। इसके आपको पैरामीटर्स पूछता है, तो छह टोटल इसके पैरामीटर्स होते हैं जिनके बेसिस पे किसी भी कंट्री को खुशहाल या दुखी घोषित किया जाता है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है। अगला आपको पूछा है कि एशिया कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है। तो सीधा आप यहाँ से श्रीलंका याद रखेंगे, 2022 का जो एशिया कप होगा वो श्रीलंका के द्वारा होस्ट किया जाएगा। अगला आपको टीसीएस के नए एमडी और सीईओ जो नियुक्त करे गए हैं तो वो पूछा है, तो राजेश गोपीनाथन इनका नाम हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, याद रखना है आपको टीसीएस का एमडी और सीईओ। टीसीएस की बात करें तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इसकी फुल फॉर्म होती है और 1968 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ठीक है। तो ये फैक्ट्स आप यहाँ से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि एशियन बिलियर्ड चैंपियनशिप 2022 जो हुई है वो किसके द्वारा जीती गई है, तो ये जीती है पंकज आडवाणी ने, जो कि कहाँ के हैं, इंडिया की ये हैं। बिलियर्ड्स का जब भी आप नाम सुनते होंगे तो पंकज आडवाणी का नाम आपके दिमाग में आता होगा, ठीक है। तो ये इनका एट्थ टाइटल है, तो ये भी आपको याद रखना है कि कौन सा टाइटल इनका है, तो एट्थ है और एशियन बिलियर्ड चैंपियनशिप इन्होंने जीती है। अगला ज्योति संजीवनी योजना के बारे में आपको पूछा है कि कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये लॉन्च करी गई है, तो कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट ने ये लॉन्च करी है। तो आपको ये भी पूछ सकता है कि ज्योति संजीवनी योजना किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये भी जो भी इंश्योरेंस जो पॉलिसीज होती हैं उससे रिलेटेड ये योजना कर्नाटका गवर्नमेंट ने शुरू या लॉन्च करी है। कर्नाटका गवर्नमेंट ने करी है तो कर्नाटका गवर्नमेंट के बारे में पढ़ लेते हैं। तो यहाँ के गवर्नर हो जाएंगे थावरचंद गहलोत, ठीक है। और जो आपकी कैपिटल है वो बेंगलुरु हो जाएगी। बेंगलुरु में आपको इसरो या साराभाई स्पेस सेंटर इन सब के हेडक्वार्टर्स आपको बेंगलुरु में मिलेंगे। और बसवराज बोम्मई चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे आपके कर्नाटका के, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि ब्रह्मोस एरोस्पेस के अभी हाल ही में सीईओ अपॉइंट करे गए हैं, तो इनका नाम आपको बताना है, तो अतुल दिनकर राणे इनका नाम हो जाएगा। ब्रह्मोस एरोस्पेस क्या है ये, तो ये एक डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रशिया और इंडिया के द्वारा मिलकर बनाया गया है। क्योंकि आपको पता होगा जो हमने ब्रह्मोस मिसाइल जो बनाई है वो रशिया और इंडिया ने बनाई है। ये इसमें आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, ब्रह्म जो नाम है वो हमारे जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वहाँ से आया, और इसका जो मॉस है वो मॉस्को रिवर जो कि रशिया की है वहाँ से आया है, यानी कि उन दोनों के नदियों के एब्रीविएशन से आपका ब्रह्मोस बना है। तो ये उसी तरीके का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डिफेंस की चीज़ें देखता है, जो कि इंडिया और रशिया का है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है जो कवच टर्म है, इस तरीके के आपके क्वेश्चन आते हैं CDS में, ठीक है। तो ये टर्म किससे रिलेटेड है, तो ये हो जाएगी आपकी ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम, ठीक है। तो ट्रेन को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाएगा, तो ऑटोमेटिक ये सिस्टम है, तो इसी को बोला गया है कवच, जो कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है।
अगला आपको पूछा है कि कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा समर्थ कैंपेन लॉन्च करा गया है, तो ये करा गया है एमएसएमई के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई, जिसके नारायण राणे इसके मिनिस्टर हो जाएंगे। और क्या है समर्थ कैंपेन, अगर इसके बारे में बात करें तो जो भी महिलाएं हैं उनको एंटरप्रेन्योरशिप में किस तरीके से इनकरेज किया जाएगा, तो उस तरीके का ये कैंपेन है जिसको बोला गया है समर्थ कैंपेन। तो आपको मिनिस्ट्री याद रखनी है कि मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। अगला आपको पूछा है कि हंसा एनजी अभी हाल ही में न्यूज़ में था, तो ये क्या है, मतलब ये न्यूज़ में क्यों है, तो ये है भारत का पहला इंडिजिनस ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट। इंडिजिनस का मतलब होता है कि भारत के द्वारा बनाया गया है, हमने खुद से बनाया है, खुद से डेवलप करा है, तो ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट ये भारत का हो जाएगा, पहला है इसलिए महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाएगा, यानी कि अब हमें ट्रेनिंग के लिए किसी और कंट्री पे डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से आप इसकी पिक्चर भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि द ब्लू बुक नाम की अभी एक बुक रिलीज करी गई है, तो किसने ये लिखी है, इसके राइटर आपको पूछा है, तो अमिताभ कुमार इसके राइटर हो जाएंगे। भारत के बहुत ही फेमस राइटर ही हैं, तो अपनी ही ऑटोबायोग्राफी इन्होंने लिखी है जिसका नाम है द ब्लू बुक, ठीक है, तो अमिताभ कुमार इनका नाम हो जाएगा। अगली स्कीम आपको पूछा है कि कौशल्य मातृत्व योजना कौन से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यूज करी, लॉन्च करी गई है, तो छत्तीसगढ़ ने ये लॉन्च करी है, ठीक है। क्या होती है कौशल्य मातृत्व योजना, तो जो भी महिलाएं हैं उनका जो सेकंड गर्ल चाइल्ड होती है, जो भी सेकंड बेटी उनकी होगी, तो उसके लिए उन्हें ग्रांट प्रोवाइड की जाएगी, कुछ पैसे दिए जाएंगे, तो उसी को कौशल्य मातृत्व योजना बोला गया है, जो कि कहाँ के गवर्नमेंट ने कही है, छत्तीसगढ़, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के सीएम और गवर्नर हमें पता होने चाहिए। सीएम हो जाएंगे भूपेश बघेल और गवर्नर हो जाएंगी अनुसुईया उइके, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि world most polluted capital city कौन डिक्लेयर करी गई है, तो ये हो जाएगी दिल्ली। तो बहुत ही बेकार न्यूज़ हमारे लिए हो जाएगी, दिल्ली को पूरी जो वर्ल्ड है उसमें कैपिटल सिटी में आपका पॉल्यूटेड घोषित करा गया है, तो ये आपको यहाँ से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि नारी शक्ति पुरस्कार 2022 जो अभी हाल ही में डिक्लेयर करे गए हैं, कब ये किए जाते हैं, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो वुमेन्स डे जो मनाते हैं हम, इंटरनेशनल वुमेन्स डे, तो उस दिन आपके हर साल नारी पुरस्कार, नारी शक्ति पुरस्कार डिक्लेयर किए जाते हैं। तो इस बार का जो मिला है पोस्टुमसली आपको पूछा है, तो ईला लोध इनका नाम हो जाएगा, ठीक है। बात करें कि कब स्टार्ट हुआ, तो 1999 में इसको स्टार्ट करा गया था और एक से दो लाख रुपए के कैश प्राइज इसमें दिए जाते हैं। तो ये फैक्ट्स जितने भी नारी पुरस्कार से हैं ये आपको याद रखने हैं। कौन इनको देता है, तो हमारे जो भी प्रेसिडेंट होते हैं वो हर साल इसको वितरित करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है कि 2022 की इंटरनेशनल वुमेन करेज अवार्ड किसको दिया गया है, तो रिजवाना हसन को यह अवार्ड दिया गया है। कहाँ से ये हैं, बांग्लादेश से ये बिलोंग करती हैं, जिनको कि इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज का अवार्ड इस बारी दिया गया है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि एफएटीएफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि पेरिस फ्रांस में इसके हेडक्वार्टर्स हैं, ठीक है। तो इसने अभी हाल ही में कौन सी कंट्री को ग्रे लिस्ट में डाला है, बहुत सारी इसकी लिस्ट होती है, जैसे ग्रे लिस्ट हो गया, ब्लैक लिस्ट हो गया, तो कौन सी कंट्री को डाला है, यूएई को इसने अभी हाल ही में ग्रे लिस्ट में डाला है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से याद रखना है।
अगला आपको पूछा है कि श्लाइनेक्स जो नेवल एक्सरसाइज होती है कौन सी कंट्री के बीच होती है, तो ये होती है भारत और श्रीलंका के बीच, ठीक है। नेवल एक्सरसाइज है यानी कि नेवी की एक्सरसाइज है, तो भारत और श्रीलंका के बीच ही होती है। तो हम एक और एक्सरसाइज करते हैं श्रीलंका के साथ, वो भी आपको याद रखनी है, इसका नाम है मैत्री। तो मैत्री एक्सरसाइज भारत और श्रीलंका के बीच होती है। इसी में अगर आपको मित्र शक्ति बोलता है, कंफ्यूज नहीं होता है होना है मैत्री और मित्र शक्ति में, तो मित्र शक्ति हम बांग्लादेश के साथ करते हैं और मैत्री हम करते हैं किसके साथ, श्रीलंका के साथ। तो अब है आपके लिए ऑस्कर अवार्ड 2022, यानी कि जिनको अकेडमिक अवार्ड भी बोला जाता है, तो अभी हाल ही में ये डिक्लेयर हुए हैं। तो जितने भी विनर्स हैं वो हम इस वीडियो में यानी कि इस स्लाइड में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सारे विनर्स आप याद रखेंगे, जो महत्वपूर्ण है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले तो आपको पूछा है कि इसका कौन सा एडिशन हुआ है, तो नाइन्टी फोर्थ इसका एडिशन हुआ है। तो यानी कि स्टार्ट कब हुआ था, तो 1929 में इसको स्टार्ट करा गया था। अब आपको जो इस बार के विनर है वो देखने हैं। इस बार जो हुआ है लॉस एंजलिस में हुआ है, यानी कि अमेरिका में हुआ है। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड सबसे पहले विल स्मिथ को मिला है। विल स्मिथ तो आप सब लोगों ने इनका नाम सुन ही लिया होगा, बहुत ज़्यादा ये चर्चा में है। तो इनको किंग रिचार्ड मूवी के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। इसी में बेस्ट एक्ट्रेस की बात करें तो जेसिका कैस्टिन इनका नाम है, जो कि the eyes of Tammy Faye के लिए इनको ये अवार्ड मिला है, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। बेस्ट पिक्चर की बात करें तो कोडा को बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला है। और बेस्ट डायरेक्टर का बात करें तो जेन कैंपेन इनका नाम है, जिनको कि the power of the dog के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। तो ये चार अवार्ड ऐसे हैं जो आपको छोड़ने नहीं है, चारों से आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, तो चारों के नाम आपको याद होने चाहिए। अगला क्वेश्चन पूछा है कि एशियन क्रिकेट काउंसिल के अभी हाल ही में न्यू प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, तो ये कौन हो जाएंगे, ये हो जाएंगे आपके जय शाह। जय शाह कौन है, जो कि हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यानी कि अमित शाह के बेटे हैं, तो इनको ही अभी हाल ही में एशियन क्रिकेट काउंसिल का चेयरपर्सन या प्रेसिडेंट अपॉइंट करा गया। चेयरमैन की बात करें तो अमिताभ चौधरी आपके एशियन क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन हो जाएंगे और हेडक्वार्टर्स आपको मिलते हैं इसके कोलंबो श्रीलंका में। 1983 में आपकी एशियन क्रिकेट काउंसिल की फॉर्मेशन हुई थी और प्रेसिडेंट आपको यहाँ से याद रखना है कि जय शाह इनका नाम हो जाएगा। अगला आपको पूछा कि फार्मूला वन जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स हुई है 2022 की, तो ये किसने जीती है, ये जीती है चार्ल्स लेक्लेर्क इनका नाम है। तो आ, कौन सा, ये भी पूछता है आपको कि कौन से आ, कार ये ड्राइवर हैं, तो फरारी ये चलाते हैं और मोनाको कंट्री से ये बिलोंग करते हैं, जिन्होंने कि जो हमारी पहली यानी कि जो पहली फार्मूला वन रेस हुई है इस साल की, तो इन्होंने जीती है बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022, ठीक है। यहाँ से आपको लुइस हैमिल्टन या मैक्स वर्स्टैपन का नाम याद आ रहा होगा। तो इस बार जो आपके लुइस हैमिल्टन रहे हैं, इस बार ये तीसरे नंबर पे रहे हैं, मतलब इस बार का इन्होंने नहीं जीता है। लुइस हैमिल्टन से रिलेटेड आपको एक और चीज़ याद रखनी है, जो आपका ये कौन से कंट्री के प्लेयर हैं, सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो ब्रिटेन के प्लेयर हैं, तो ब्रिटेन का इनको नाइटहुड अवार्ड से सम्मानित इस बार किया गया है। नाइटहुड अवार्ड वहाँ पे जो भी चर्चित या जो भी फेमस पर्सनैलिटी होती है पूरे ईयर की, तो ब्रिटेन में उनको दिया जाता है। तो इस बार ये लुइस हैमिल्टन को मिला है, तो याद रखना है आपको, सर की उपाधि उन पर लगा दी जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है एशले बार्टी, इन्होंने भी हाल ही में अनाउंस करा है कि वे रिटायरमेंट ले रही हैं, रिटायर ये हो रही हैं, तो ये कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हैं, तो टेनिस का आंसर हो जाएगा, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड और फैक्ट्स हम देख लेते हैं। तो एशले बार्टी सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कंट्री के प्लेयर हैं, तो ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हो जाएंगे।
अभी ये पच्चीस साल की उम्र में ही इन्होंने अनाउंसमेंट घोषित कर लिया है। और इस बार का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था, हमने मेन सिंगल में बात करी थी कि राफेल नडाल ने ये जीता है, तो वुमेन सिंगल की बात करें तो एशले बार्टी ने ये जीता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है किसको इन्होंने हराया, डेनियल कॉलिंस नाम के एक प्लेयर हैं, इनको इन्होंने हराया। और राफेल नडाल ने तो हमने बात करी थी कि डैनियल मेदवेदेव ने इनको, डैनियल मेदवेदेव को इन्होंने हराया। तो दोनों डैनियल से याद हो रहे हैं, तो आपको याद रखना ईजी पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है कि एबल प्राइज 2022 अभी हाल ही में मिला है, किस फील्ड में ये दिया जाता है, सबसे पहले आपको ये पूछता है, तो मैथमेटिक्स के फील्ड में ये दिया जाता है। तो इस बार किसको मिला है, डेनिस पी सुलेवन इनका नाम है, जो कि एक साइंटिस्ट हैं, तो इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2022 का एबल प्राइज, ठीक है। अब कुछ जो चीफ मिनिस्टर हैं 2022 के, उनसे रिलेटेड हम चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, यानी कि जो नए चीफ मिनिस्टर चुने गए हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको मणिपुर के पूछा है तो एन बीरेन सिंह इनका नाम हो जाएगा। दूसरे हैं पंजाब के, तो भगवंत मान, ये नाम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि इन्होंने वहाँ पे भारी जीत हासिल करी है, कहाँ पे, पंजाब में, और आम आदमी पार्टी से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। अगला आपको पूछा है गोवा के, तो इनका नाम हो जाएगा प्रमोद सावंत, जो कि री इलेक्टेड हुए हैं, तो नाम याद रखना आपके लिए ईजी होगा, अगर आपको याद है तो दोबारा नहीं करना पड़ेगा। उत्तराखंड के हुए हैं पुष्कर सिंह धामी, तो ये भी रीअपॉइंट हुए हैं, यानी कि इससे पहले भी 2021 में ये उत्तराखंड के सीएम बने थे और यंगेस्ट सीएम ये उत्तराखंड के हैं, 45 ईयर की एज में इनको उत्तराखंड का सीएम बनाया गया है। और अगले हैं उत्तर प्रदेश के, जो कि हैं योगी आदित्यनाथ, इनको भी री इलेक्ट करा गया है। तो तीन नाम तो इसमें ऐसे हैं जो कि री इलेक्ट हुए हैं, तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। एन बीरेन सिंह और भगवंत मान आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये सारे जो भी मार्च महीने के Important Current Affairs थे वो हमने डिस्कस करे हैं। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनने चाहिए। आप इसको टू एक्स स्पीड में चलाइए, एग्जाम में जाने से पहले एक बार देखिए और आपको जरूर हेल्प मिलेगी। आपके इस शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और बाकी जो मैंने आपको बोला है कि जो छः महीने का पूरा Current Affairs का निचोड़ है वो हम जल्दी उसके साथ आएंगे, ताकि उसमें उससे भी आपको हेल्प मिले, उससे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिले। बाकी इसी तरीके की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप जुड़े रहिए Pathshala Rishikesh के साथ। Thank you so much, have a nice day, bye bye, take care. और गर्मी बहुत हो गई है।